एक साल दो महिने तेरह दिनों तक जिस क्रिशी कानून के खिलाफ देश में जबर्दस भवाल माचा हुआ था ना 26 जन्वरी को लालकिला हिंसा हुई ति दंगा हुआ था दिल्ली को बंधक बना कर रखा गया था दुनिया में भारत के खिलाफ दुष्परचार का एजेंडा चलाया गया था दुकाने खूल ली गई थी वही क्रिशी कानून आज 449 दिन बाद 439 डेज 449 दिन बाद संसद ने वापिस ले लिया है तारीख 17 सितंबर 2020 क्रिशी कानून पास हुए थे और दूसरी तरफ 14 महीने 13 दिन बाद संसद में ये क्रिशी कानून वापिस ले लिये गए हैं ये दो तारीखें जिस रास्ते आया कानून उसी रास्ते वापिस जला गया आज संसद में विपक्ष के जोरदार हंगावे की बीच तीनों क्रिशी कानूनों की वापसी पर संसद में मोहर लगा दी लेकिन क्रिशी बिल से शुरू किसान आंदोलन अभी भी खट नहीं हुआ है अब किसानों की वाँगे कि MSP यानि की फसलों के समर्थन नियूनतम समर्थन मुले पर कानून लाए जाए राकेश टिकेत ने धमकी दिया कि सरकार को 26 जन्वरी से पहले ये मुद्दा निप्टाना होगा नहीं तो पिछले साल की तरह इस बार भी 26 जन्वरी को ट्रेक्टर मार्च होगा अब किसान जिस MSP कानून की मांग को लेकर अड़े है ना अगर वो कानून आया तो सरकार के सालाना बजट का करीब 60 प्रतीशत 60 परसेंट सिर्फ MSP देने में निकल जाएगा ये एक आर्थिक गणित हम आपको समझा रहे हैं देखे इसको समझिएगा सरकार का जो सालाना बजट है वो है 30 लाख करोड का बहुत ध्यान से समझिएगा 30 लाख करोड का साल का सरकार का सालाना बजट है अगर ये MSP कानून आ जाता है तो 17 लाख करोड सिर्फ MSP में निकल जाएगा यानि कि MSP कानून आया, तो देश दिवालिया होने की स्थिती में पहुँच सकता है आर्थिक रूप से, MSP से देश पर आर्थिक बोज बढ़ेगा, विदेश से अनाज आयात बढ़ सकता है, क्योंकि जब कानूनी बाधिता होगी कि इससे कम में खरीदा नी जा सकता और इसस बाधार पूरी तरह से अस्थिर हो सकता है, लेकिन MSP की मांग की जा रही है, ओपोजीशन की तरव से भी, किसानों की तरव से भी, कॉंग्रेस पार्टी की तरव से भी, इसको लेकर अब हंगामा भी हुआ है, लेकिन सवाल ये है, कि जिस कानून को लाने के बारे में का ही, क्या ये नतीजा है?